आप सभी लोग के घर में फिरिज तो हो गाई और आप लोग ने उसका इस्तमाल भी किया होगा क्या आप लोग ने कभी सोचा है कि फिरिज का जो गेट होता है वो मैगनेटिक क्यों होता है गजब की नोलिज देंगे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा देखिए 1956 से पहले फिरिज के गेट में हैंडल लगा होता था जो केवल बाहर से ही खुलता था उस समय काई बच्चे जो खेलते समय फिरिज में छिप जाते थे तो फिरिज का गेट बंध हो जाता था और गेट अंदर से नहीं खुलता था जिसकी वज़े से बच्चों की उसमें मोथ हो जा दी थी तबी से सभी फ्रीज बनाने वाली कमपनियों ने फ्रीज में मैगनेटिक गेट देना चालू कर दिया